तो राम राम जी, कैसे हो आप सब? मैं सुमित। तो भाई आज जो है हम बात करेंगे EcoSport के Automatic Climate Control की, ठीक है। हमारे एक सब्सक्राइबर भाई हैं जिन्होंने मेरे से कहा था कि आप इसके वाइपर कंट्रोल और ऑटोमेटिक एसी पर वीडियो बनाओ। तो वाइपर का हम बना चुके हैं, परसों मैंने वीडियो बना दिया था, डाल दिया था, तो उसको आप जाकर देख सकते हो अगर नहीं देखा है तो। और आज जो है हम बात कर लेंगे इसके Automatic Climate Control की, ठीक है। तो सबसे पहले तो भाई गाड़ी बहुत गंदी है, बरसात की वजह से अंदर पेपर डाल रखे हैं, तो इसको इग्नोर करना है ना, इस पर ध्यान मत देना ज़्यादा। और वीडियो शुरू करने से पहले भाई हमारे एक सब्सक्राइबर भाई हैं जिन्होंने अभी अभी नई कार ली है, आदित्य बुलबुले जी, जिन्होंने अभी अभी हाल ही में EcoSport ली है नई। तो सर आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी ओर से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो भाई पूरा शुरू से ही मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले हम एसी को यहाँ से कर देते हैं, इसको पावर ऑफ, गाड़ी कर देता हूँ मैं बंद, ठीक है। अब सपोज़ करो आप गाड़ी में आए, आपने गाड़ी को ऑन किया, इग्निशन ऑन किया, इग्निशन ऑन करके जो है आपने अपनी क्लच दबाई और गाड़ी करी स्टार्ट, ठीक है। गाड़ी स्टार्ट करके हमें क्या करना होता है, ये जो पावर वाला स्विच दिख रहा है आपको, है ना, ये मार्किंग दिख रही है, इसको आप ऑन कर दो, है ना। जब आप बैठे हो सपोज इस तरह से आपका ये है ब्लोअर चल गए, है ना, और ये आपका डिस्प्ले आ रहा है, यहाँ पर आपका टेम्परेचर आ रहा है। तो अगर आपने ऑटोमेटिक पे सेट किया हुआ है, मान लो आपने पच, आपको 25 डिग्री टेम्परेचर चाहिए सब, है ना, तो ऑटो पे सेट कर दिया, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ऑटो लिखा आता है अगर ऑटोमेटिक पे आपने सेट किया हुआ है Climate Control तो ठीक है। लेकिन अब इसमें क्या करता है एसी में आपको बता दूं, इसमें ब्लोअर की जो स्पीड होगी वो अपने आप कंट्रोल होगी, एसी अपने आप कंट्रोल करेगा कितनी स्पीड हमें देनी है, कितनी हवा देनी है, ठीक है, कम देनी है, ज़्यादा देनी है। बाकी नीचे पैरों में कब देनी है वो भी अपने आप ही सिस्टम कंट्रोल करता है, आपको मैनुअली कुछ नहीं करना। लेकिन अगर आपने इससे छेड़खानी करी, मान लो आपको लग रहा है कि ब्लोअर की स्पीड कम है या ज़्यादा है, तो लाओ मैं इसको थोड़ा तेज़ कर लूँ ऑटोमेटिक में ही, तो जैसे ही आप इससे छेड़खानी करोगे यहाँ से ऑटो का साइन हट जाएगा, मतलब अब ये पूरा मैनुअल हो चुका है, अब ये आपकी मर्ज़ी से चलेगा, अपनी मर्ज़ी से नहीं चलेगा, है ना। तो ऑटो पे आप कर दो, वो ज़्यादा बेटर है। टेम्परेचर जो है पूरे केबिन का मेंटेन रहता है इससे। और इसका जो टेम्परेचर जो ये देखता है ना, कब फ़ैन की स्पीड कम करनी है, ज़्यादा करनी है, कितना हमें कंप्रेसर चलाना है, एसी चलाना है, तो उसके लिए यहाँ पर सेंसर है, ये आपको दिख रहा है। यहाँ पर जैसे ही इस सेंसर पर आपने सपोज़ करो यहाँ 20 डिग्री या 24 डिग्री कर दिया सपोज़, तो यहाँ पर जैसे ही टेम्परेचर 24 डिग्री होगा तो ये अपने आप कंप्रेसर को बंद कर देगा। जैसे ही उधर टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये कंप्रेसर को उठा देगा, मतलब एसी शुरू हो जाएगा। तो ये है भाई उसका सेंसर। तो इसीलिए इस जगह इसके ऊपर कुछ नहीं रखना चाहिए अपने को, कुछ जो आप मूर्ति वगैरह लगा लेते हो कोई भी चीज़ आगे, तो वो नहीं लगानी चाहिए, उससे यहाँ पर जो है फ़र्क पड़ेगा आपके Automatic Climate Control पर, ठीक है। अब आप एसी में बैठे हो, सपोज करो मैंने 24 किया हुआ है क्योंकि ब्लोअर की हवा से फिर आवाज़ गड़बड़ होगी ना, अभी हल्का चल रहा है और साढ़े चौबीस ही कर लेता हूँ। तो ये है भाई इसमें छोटा सा इतना सा सिस्टम है इसमें। यहाँ से आप जो है टेम्परेचर इस वाले जो बटन है इससे कम ज़्यादा कर सकते हो। आप लेफ़्ट में करोगे तो आप देखो टेम्परेचर कम हो रहा है, बाईस साढ़े बाईस है ना। राइट में करोगे तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा।
फुल कहाँ तक जाता है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फुल जाता है थर्टी डिग्री तक, ठीक है। तो सर्दियों में ही भाई इतना तो यूज़ करोगे। तो ये है भाई, यहाँ से आप टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हो। मिनिमम जो जाता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मिनिमम जाएगा ये शायद पंद्रह तक है, जी हाँ, है ना, फिफ्टीन पॉइंट फाइव, इससे कम कर दोगे तो लो। तो ये भाई पंद्रह तक जाएगा मिनिमम, मैक्सिमम जाता है जो है थर्टी डिग्री तक। अब ये इसमें नीचे आते हैं कुछ बटन्स, ये मैंने बता दिया, ये पावर का है, ये एसी को ऑन ऑफ करने का है। मान लो आपको एसी नहीं चलाना, केवल ब्लोअर से काम करना है, आप इसको कर दो बंद, तो आपके केवल अब ब्लोअर चलेंगे, एसी बंद हो गया, ठीक है। तो यहाँ से एसी ऑन ऑफ कर सकते हो। नीचे अगर आपको अभी सपोज करो पैरों में हवा चाहिए, आपको लग रहा है नीचे गर्म है बहुत ज़्यादा, है ना, मेरे पैरों में पसीना आ रहा है या कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इसको ऑन कर दो। तो आप इसको जैसे ही प्रेस करोगे ना नीचे पैर वाले निशान को, तो नीचे आपकी यहाँ पर इस जगह पर अब मेरे को हवा आ रही है, यहाँ पैरों में हवा आनी शुरू हो जाएगी, यहाँ से हवा हो चुकी है बंद, ठीक है। अगर इसके साथ में आप इसको प्रेस कर देते हो, ये फ्रंट वाले को जो आपकी फेस की तरफ एरो है, अब क्या हो रहा है, अब भाई मेरे को नीचे भी हवा लग रही है पैरों में और फ्रंट पे भी लग रही है, अब दोनों तरफ हवा आ रही है इसकी, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो। अगर आपको केवल फ्रंट पे हवा चाहिए तो ये पैरों वाला इधर से बंद कर दो, अब केवल आपके फेस पर, मतलब सामने ही पूरे कैबिन में हवा आएगी, नीचे नहीं जाएगी। तो ये है इसका सिस्टम। बाकी आ, जो है ये जो स्विच होता है ये भाई होता है इनर सर्कुलेशन के लिए, इसको ऑटो पे कर देते हैं। इसमें क्या होता है मैं आपको बताऊं, देखो इसको ऑन किया हुआ है तो क्या होगा, जो अंदर की हवा है ना केबिन के अंदर की, वो ही रोटेट होगी, जैसा कि आपके घरों में एसी में होता है। हम गेट बंद रखते हैं तो कमरे की हवा ही एसी में जाती है, पीछे से ठंडी होकर बाहर आ जाती है, जिससे कि जल्दी कूलिंग हो जाती है। आपने देखा है ना, फिल्टर वगैरह साफ करने पड़ते हैं एसी के, तो अंदर की हवा को ही रोटेट करता रहता है, जिससे कि कूलिंग अच्छी बनी रहे। तो इसके लिए ये दिया जाता है, आप इसको ऑन रखें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन इसको ऑफ भी करना पड़ता है कभी-कभी। कब करना पड़ता है ये मैं आपको बता दूं, जब आप आ, आपकी गाड़ी खड़ी हुई है, पार्क है बहुत देर से, और आप अंदर आके एक साथ बैठते हो, तो भाई कुछ पहले एक दो मिनट के लिए इसको ऑफ कर दो, जिससे कि बाहर की कुछ फ्रेश एयर कार के केबिन में आ जाए। उसके बाद इसको ऑन कर लो, फिर जो है कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन थोड़ी फ्रेश एयर होनी चाहिए ना, गाड़ी मान लो बाहर धूप में खड़ी है, बहुत ज़्यादा गर्म है, तो वो गर्म हवा ही अंदर ही अंदर सर्कुलेट होगी, तो कूलिंग होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो पहले एक डेढ़ मिनट के लिए इसको आप ऑफ कर दो, फिर जब आप चल दो गाड़ी स्टार्ट करके तब इसको ऑन कर लो, ठीक है। लेकिन भाई चलती गाड़ी में जैसे आप रोड पर चल रहे हो ना, तो इसको ऑफ मत किया करो, है ना। अगर ऐसे आप ऑफ कर दोगे तो रोड की जो डस्ट वगैरह है ना, धूल वगैरह जो रोड पे उड़ रही है, वो भी आपके केबिन में अंदर आ जाती है, जिससे गाड़ी हो जाती है बहुत ज़्यादा गंदी। तो खड़ी गाड़ी पर ही आप इसको थोड़ा बंद करके थोड़ी फ्रेश एयर अंदर घुसा दो और उसके बाद इसको कर लो ऑन, ठीक है। अब इसका एक और जगह यूज़ आता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, पहले और बता देता हूँ। देखो ये है मैक्स एसी। मैक्स एसी मतलब जैसे आपकी गाड़ी धूप में है, बहुत ज़्यादा गर्म है, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, आपको आना है, गाड़ी में बैठना है, स्टार्ट करनी है और आपको करना है मैक्स एसी।
मैक्स एसी आप जैसे ही करोगे भाई सीधा टेम्परेचर जो इसका मिनिमम है 15 लो पर चला जाएगा और ये फुल फैन स्पीड ब्लोअर की स्पीड हो जाएगी और फटाफट आपकी गाड़ी जो है ठंडी होना शुरू हो जाती है। तो ये है भाई मैक्स स्पीड का, है ना। जब आपकी गाड़ी ठंडी हो जाए, आपको लगे हाँ भाई अब थोड़ी कूलिंग सही हो गई है, तो आप इसको डायरेक्टली यहीं से ऑफ कर सकते हो, टेम्परेचर आपको यहाँ से सेट करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह अगर सर्दियाँ हैं, है ना, आपको लग रहा है कि भाई मुझे ठंड लग रही है, तो आप इसको ऑन कर सकते हो मैक्स, ये जो दिख रहा है आपको हॉट, रेड मतलब गर्म। तो जैसे ही आप इसको ऑन करोगे ना तो ये हाई पर चला जाएगा, मतलब थर्टी डिग्री पर। इसको फटाफट कर देते हैं बंद। यहीं से आप इसको ऑफ कर दे कर सकते हो, है ना। तो ये थर्टी डिग्री पर चला जाता है और जो है आपकी गाड़ी में थोड़ी बहुत गर्मी हो जाती है। इधर से कर सकते हो आप भाई फ़ैन की स्पीड को कंट्रोल। लेफ्ट घुमाओगे तो फ़ैन की स्पीड कम हो गई, ब्लोअर की स्पीड। राइट घुमाओगे तो ब्लोअर की स्पीड ज़्यादा हो गई। अगर ऑटो पे कर दोगे, ऑटो प्रेस कर दोगे तो ये अपने आप कम ज़्यादा कर लेगा, आपको छेड़खानी करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है जी। अब इसमें एक और चीज़ आती है, ये वाला जो बटन है इसमें सेंटर में आपको दिख रहा है आर. आर यानी कि आपका जो पीछे वाला विंडशील्ड है उस पर वो दिया गया है ना defogger. defogger मतलब जो फॉग जम जाता है सर्दियों में या बरसात में, तो उससे क्या है, जो शीशे पे जो लाइनिंग है ना, बीच में defogger की लाइनिंग होती है, तो उससे आपका शीशा हो जाता है साफ, उससे फॉग हट जाता है। तो ये है इसका defogger का स्विच इसमें सेंटर में। एक चीज़, जब आप गाड़ी में सर्दियों में अंदर आके बैठे, पूरी गाड़ी पर फॉग है, आपने मैक्स वाला ये दबाया तो defogger अपने आप ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा। आप देखना ध्यान से, है ना, लाइट जल गई, ठीक है। लेकिन अगर आपको मैनुअली ये ऑन करना है, मान लो बरसात बरसात में फॉग जम गया है, है ना, तो आप इसको सीधे डायरेक्टली सेंटर में यहाँ से प्रेस कर सकते हो। इस तरह से प्रेस करोगे ये ऑन हो गया। अब आपका defogger जो है स्टार्ट हो चुका है पीछे, ठीक है। तो वो शीशा साफ कर देगा, फॉग हटा देगा। अब इसको कर देते हैं बंद। एक और चीज़ मैं बता दूं, ये भाई कुछ टाइम के बाद आई थिंक 45 सेकंड के बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, क्योंकि 45 सेकंड में शीशा जो है आपका साफ हो जाएगा। तो ये एक चीज़ बढ़िया है कि भाई ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाता है, जिससे कि हम चलाकर इसको भूल ना जाएं, है ना। तो ये एक चीज़ है। बाकी मुझे टाइम एक्चुअल नहीं याद, लेकिन आई थिंक 45 सेकंड में ये बंद कर देता है। तो ये हैं भाई इसके पूरे सिस्टम। अब फ्रंट अगर आपकी विंडशील्ड पर या इस ग्लास पर जब फॉग जम जाता है तो हम उसको कैसे हटा सकते हैं, तो मैं उसके लिए बता दूं भाई आपको, आ, सीधी सीधी सिंपल सा फॉर्मूला है, फंडा है सॉरी। ये देखिए, ये जो दिख रहा है ना निशान आपको, ये क्या है, विंडशील्ड का निशान बन रहा है ना, इस पर एयर जाती हुई दिख रही है। तो इसको आपको प्रेस करना है। इसको प्रेस करने से क्या होगा, ये दिख रही है आपको जाली, ये ब्लोअर है, यहाँ से हवा निकलती है। इसी तरह ये ऊपर वाली जो जाली है ये हमारे इधर हवा देती है, इस शीशे पर, जिससे कि आपका इतना पोर्शन साफ हो जाए और आप बाहर ORVM में अच्छी तरह देख सको। तो ये जाली, ये वाली जो जाली है और ये ऊपर वाली जो जाली है, ये तीनों तब एक्टिवेट होंगी, तब काम करना शुरू करेंगी जब आप इसको प्रेस कर दोगे। जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे तो अब देखिए यहाँ से हवा आना शुरू हो गई, यहाँ से भी हवा आ रही है, है ना। तो ये हवा हमारे शीशे को साफ करेगी। लेकिन इसमें बहुत से लोग एक गलती कर देते हैं कि इसको इसके साथ चला देते हैं, ठीक है, इसके साथ इसको ऑन रखकर, तो अंदर की हवा घूमती रहती है भाई, फॉग ढंग से नहीं हो पाता साफ। तो जब भी आप अपनी विंडशील्ड साफ करना चाहो, चाहे बरसात हो या सर्दियां हो, तो भाई इसको कर दो ऑफ, ठीक है। अब क्या होगा, बाहर की फ्रेश एयर आएगी अंदर और वो ग्लास पर जाएगी, तो जो बाहर का टेम्परेचर है और अंदर का टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट उस एयर से सेम हो जाएगा, तो आपका जो विंडशील्ड है या ग्लास है उस पर फॉग नहीं जमेगा। तो ये चीज़ भाई ध्यान रखना, कभी भी बरसात में या सर्दियों में चलाओ तो इसको जो है ऑफ करके और इसको ऑन करना। अगर आपने इसको ऑन किया है और ये भी साथ में ऑन कर दिया तो आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा जितना कि मिलना चाहिए, ठीक है, समझ गए। इसको अगर चलाना है तो इसको ऑफ करके तब इसको चलाओ, ठीक है, अदरवाइज़ आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलने वाला। तो ये तरीका है जिससे कि आप अपनी विंडशील्ड बहुत ही जल्दी with in ten to fifteen second ये आपकी क्लीन कर देगा, साफ कर देगा। अब भाई लोग बोल सकते हैं भाई इसको ऑफ करके चलाएंगे तो धूल आएगी, तो देखिए ये सर्दियों में बरसात में काम करता है, तो बरसात में जो है आपकी धूल उड़ती नहीं, सर्दियों में भी डस्ट जो है फॉग की वजह से जमी रहती है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको ऑफ करके चला लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है जी। तो ये है इसका पूरा फीचर, पूरे फंक्शन जो कि इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं इसके ऑटोमेटिक एसी में, ठीक। और एक और चीज़ भाई, बहुत से लोग बोलते हैं कि हमें एसी पर गाड़ी स्टार्ट नहीं करनी चाहिए। जी हाँ, नहीं करो, लेकिन अगर कभी भूल जाओ और मान लो आपका एसी ऑन है और रास्ते में गाड़ी बंद हो गई और आपने स्टार्ट स्विच दबा दिया, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, टेंशन मत लो। आप नोट करोगे जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करोगे तो कंप्रेसर दो सेकंड बाद शुरू होता है, है ना। आ, ऐसा नहीं है कि गाड़ी स्टार्ट के साथ ही जो है कंप्रेसर भी घूमना शुरू हो जाए, वो दो सेकंड बाद स्टार्ट होने के दो सेकंड बाद शुरू होता है कंप्रेसर, तो ज़्यादा टेंशन लेने वाली ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। हर चीज़, हर टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो चुकी है। तो ये था भाई आज के लिए एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें पसंद जरूर आ गई होंगी। तो भाई अगर वीडियो पसंद आ गया है तो इसको लाइक जरूर कर देना। एक रिक्वेस्ट थी भाई आप सभी से कि देखिए इको स्पोर्ट के अलावा कुछ अलग वीडियोज़ जो मैं डालता हूँ उनको भी भाई देख लिया करो, वो तो वीडियोज़ चलते ही नहीं है, है ना। तो अगर पॉसिबल हो तो उन वीडियोज़ को भी एक बार देख लिया करो जाके, और अगर अच्छे लग जाया करें तो भाई उनको भी लाइक ज़रूर कर दिया करो। तो चलिए भाई आज के लिए यही, मिलेंगे जल्द एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।